Hi everyone, welcome back to only IAS channel. मेरा नाम संतोष है और आज हम नवंबर महीने के अंदर कौन सी इंपॉर्टेंट geographical locations news में रही हैं उनके बारे में बात करेंगे। हम हर बार की तरह हमारा जो पॉइंट है वो ओवरऑल पर्सपेक्टिव समझने के लिए होगा कि वो लोकेशन कहाँ पे है, उसकी रिलेटिव लोकेशन कहाँ पे है, उसमें से किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं which you need to know. अगर मैं आपको बोलूँ कि दिल्ली यहाँ पे है, then this is not a question which UPSC will ask. UPSC will ask कि दिल्ली से लेके अगर मैं एक लाइन खींचूंगा तो वहाँ पे हैदराबाद, बेंगलोर, नागपुर और दिल्ली, इनकी लोकेशन पर्सपेक्टिव, इनकी nearest to the farthest locations क्या रहेंगी, ये क्वेश्चन UPSC पूछता है। तो हमें इसी पर्सपेक्टिव में देखना है कि रिलेटिव लोकेशन कौन किसके नॉर्थ में साउथ में है, कितना दूर है, कितना पास में है। हमेशा इस पर्सपेक्टिव से mapping को देखोगे तो क्वेश्चंस कभी गलत नहीं होंगे। So starting from this, but but एक, एक छोटी सी बात आपको बोलना था कि UPSC में अगर आप पैटर्न भी देखोगे तो ज़रूरी नहीं है कि वो आपको सिर्फ प्रीवियस वन ईयर का ही पूछेगा, क्या वो आपको उससे पहले का भी पूछ सकते हैं। सो, हमने जो लास्ट ईयर के लिए जो mapping क्लासेस ली थी ना, आप एक बार प्लीज़ उनको देख लेना। वो टोटल आप एक दिन में फिनिश कर दोगे, एक दिन भी नहीं, आप उसको हाफ डे में फिनिश कर दोगे, बट आप उसको थोड़ा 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 देख सकते हो और उसका जो कॉस्ट बेनिफिट रेशियो है आपको वो काफ़ी अच्छा होगा। Okay, coming to first location which is my Gulf of Aden. Gulf of Aden को गल्फ ऑफ बेरा बेरा भी बोलते हैं। जो इनके सेम नेम्स होते हैं उनको थोड़ा ध्यान से देखा करो। बेरा बेरा जो है, देखो जैसे पखई, पक्के एंड पखुई टाइगर रिजर्व के बारे में पूछा था, मेनी पीपल गॉट कंफ्यूज कि पक्के तो पढ़ा है, पखुई कभी नहीं पढ़ा। तो सिमिलरली गल्फ ऑफ एडन को गल्फ ऑफ बेरा बेरा भी बोलते हैं। ये यहाँ पे है गल्फ ऑफ एडन। ये क्या कर रहा है, ये Red Sea and Arabian Sea के बीच में है। ये हमारा यमन एंड देखो इसका लोकेशन देखो, यमन है यहाँ पे, जिबूती है यहाँ पे, सोमालियन आइलैंड है यहाँ पे, सोमालिया है यहाँ पे एंड सोकोत्रा है। Now Socotra is one of the small island of the Socotra archipelago. ये यमन के अधिक, अधिकार के अंदर अभी आता है। आप इसको सिर्फ सोकोत्रा आइलैंड को एक बार गूगल करके देखना, you will find this most amazing pictures here. इसको one of the alien islands कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे जो type of species, the type of trees मिलते हैं यहाँ पे, वो आपको कहीं और देखने को नहीं मिलते हैं। It has very unique species here. तो इसको बस एक बार गूगल करके देखना, मेरी तरह एक दो घंटे मत खराब कर देना इसमें, बस थोड़ा सा देख के इसको बंद कर देना। It is just for you to remember also, it will paint a picture in your mind also. Anyhow, so उसके बीच में हमारा यहाँ पे बाब अल मंदब है। Bab el Mandeb is the water strait जो कि Red Sea and Gulf of Aden को मिलाती है। लास्ट वाली जो क्लास हमने करी थी उसमें हमने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के बारे में भी बात करी थी। मैंने आपको कंपैरिजन बताया था स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज कहाँ है, बाब अल मंदब कहाँ है, किस तरीके से मेडिटेरेनियन सी से होते हुए, सुएज कनाल से होते हुए, रेड सी से होते हुए, बाब अल मंदब से होते हुए, गल्फ ऑफ एडन से होते हुए, अरेबियन सी से हम लोग इंडियन ओशन के अंदर पहुंचते हैं। So this is important information and linkage which we which you should know कि किस तरीके से मूव कर रहा है, ठीक है।
ओके, सो ये हमारा ग्वाडाफाई चैनल है। यहाँ पे एक छोटा सा चैनल है ग्वाडाफाई चैनल, जो कि सोकोत्रा आइलैंड और ये जो केप ग्वाडाफाई है which is exactly the horn, जिसको हम बोलते हैं ना कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ये जो एग्जैक्टली हॉर्न पॉइंट है ना यहाँ पे, यहाँ पे इसको हम केप ग्वाडाफोल बोलते हैं और इसी के नाम पे यहाँ पे ग्वाडाफाई चैनल है जो कि सोकोत्रा आइलैंड और हमारा सोमालिया मेनलैंड के बीच के अंदर है, ठीक है। और ये हमारा बाब अल मंदब है, छोटा सा एक डीप गल्फ है यहाँ पे, Red Sea and Gulf of Aden को मिलाता है। Then my second location which was in news is the English Channel. English Channel यहाँ पे है, it is a part of the what, Atlantic Ocean. अगर आप मैप देखोगे यूरोप का तो आपको लगेगा कि ये जो ब्रिटेन, ब्रिटिश आइलैंड है, ब्रिटिश आइल्स बोलते हैं इसको, ये वाला, अम, इस जो हमारा मेनलैंड यूरोप है इससे सेपरेट है। अब हिस्ट्री के अंदर भी हमने दो तीन चीज़ें पढ़ी थी, एक UPSC के मेंस में क्वेश्चन भी आया था कि जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है why did started in Britain, what was the, uh, important points. काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, इसकी लोकेशन, इसका हिस्टोरिक डेवलपमेंट, इसकी particularly geographical location was very much, जिसको बोलते हैं ना कि, um, एडवांटेजियस थी इसके लिए, तो इसकी वजह से इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यहाँ स्टार्ट हुआ था। That is not the point, the point right now we are looking is the English Channel. ये अटलांटिक ओशन और यहाँ पे नॉर्थ सी है, इनको ये मिलाता है। Um, ये हमारा जो ब्रिटेन का पार्ट है उसको यहाँ पे नदन, सॉरी सदर्न हमारा जो यूरोप है इसे ये सेपरेट करता है, आपको इतना सा ध्यान रखना है। यहाँ पे एक छोटा सा चैनल है Strait of Dover, which is around, it is, it is a very very narrow channel Strait of Dover. तो जब हम यूरोप के वाटर बॉडीज़ के बारे में पढ़ लें तो एक बड़ा पर्सपेक्टिव देखो कहाँ पे है। अच्छा, स्ट्रेट ऑफ डोवर का लोकेशन जो है ये रहा, ये स्ट्रेट ऑफ डोवर है and it is a very important and strategic location, ठीक है, very very important for them. जैसे हमारे लिए हमारे आइलैंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे सिमिलरली जैसे बाब अल मंदब या स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है, similarly Strait of Dover is also a very very important location. Okay, Europe की वाटर बॉडीज को देखो, अगेन रिलेटिव पर्सपेक्टिव देख रहा है, कौन सा किसके नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट में है। अगर मुझसे पूछ लिया जाए कि इनको अरेंज करो तो कैसे करेंगे। सबसे ऊपर आता है हमारा Barents Sea, which is a completely cold sea, ठीक है। बेरेंट सी हमारा आर्कटिक, अ, ओशन का पार्ट बनाता है। उसके नीचे आता है हमारा यहाँ पे वाइट सी एंड यहाँ पे Norwegian Sea. White Sea again यहाँ पे वाइट सी है, यहाँ पे कारा सी है, ये सारी अगेन कोल्ड वाटर बॉडीज़ है, ये बिल्कुल फ्रोजन रहती है, समर के अंदर हल्की फुल्की मेल्ट होती है। बट यहाँ पे अभी रशिया क्या कर रहा है, अपने न्यूक्लियर सबमरीन्स के साथ में, न्यूक्लियर, अ, शिप्स के साथ में इनकी आइस को ब्रेक करके दे आर मूविंग अभी आर्कटिक ओशंस के अंदर। We have found a lot, a lot, a huge, humongous amount of oil and reservoirs, तो उसके लिए भी अभी फाइट चल रही है, उसके बारे में कभी हम किसी और क्लास के अंदर पढ़ेंगे। बट यहाँ पे वाइट सी हो गया हमारा, कारा सी हो गया यहाँ पे पास में।
Then we have the Gulf of Bothnia. Now Gulf of Bothnia देखो ये वाइट सी है, ठीक है, this is Arctic Circle, the Arctic Circle is passing through the White Sea. इतना डिटेल में आप मत याद रखना चाहे कि कौन सा बे है यहाँ पे, कौन सा कितना लोकेशन है, इतनी सारी चीज़ें याद रखने की ज़रूरत नहीं है। बट ये देख लेना कि लेक ओंगा कहाँ पे है, रशिया के अंदर आती है लेक ओंगा, और यहाँ पे एक ओंगा रिवर भी है, तो ये आप सिंपल सा ध्यान रख सकते हो। देन हमारा another important water body is the, ये वाइट सी हो गया, दिस इज वाइट सी, और यहाँ पे ऊपर है मेरा कारा सी, यहाँ पे है मेरा नॉर्वेजियन सी, ठीक है, एंड ये मेरा आर्कटिक ओशन हो गया है। वाइट सी से ही ऐसे ये मेरी क्या जा रही है, आर्कटिक सर्कल जा रहा है यहाँ से, ठीक है, एंड जो कि बाल्टिक सी से भी मेरा, अ, कनेक्ट हुआ है। ओके, उसके बाद मेरा बाल्टिक सी, बाल्टिक सी जो है ये मेरी जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज है इनको घेर के रखता है। स्वीडन हो गया मेरा, फिनलैंड, यहाँ पे रशिया का भी Saint Petersburg which is a very very important port location for Russia, Estonia, Latvia, then we have Lithuania, then we have the Poland here, it this also is a small part of Russia, and we have the Germany here, ठीक है, एंड डेनमार्क यहाँ पे दूर आ जाता है। तो ये हमारी important surrounding countries of Baltic Sea है। आप बस हल्का फुल्का ये ध्यान रख लेना कि कौन सी कंट्री नहीं है, जैसे फ्रांस है वो नहीं है, आपको ये फ्रांस कंफ्यूज करके पूछ सकते हैं, नॉर्वे है वो नहीं है, ये इसको आप निकाल दो यहाँ से, ठीक है। तो Sweden, Finland, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Germany and Russia, ये सारी हमारी बाल्टिक कंट्रीज की, बाल्टिक सी की सराउंडिंग बाल्टिक कंट्रीज इनको हम बोलते हैं, ये है। अब बाल्टिक कंट्री, अब बाल्टिक सी जो है ये एक छोटे से स्ट्रेट एक बेस है जिसको हम काटागाट बोलते हैं, काटागाट, और एक ये साकर, आ, साकागेरक स्ट्रेट है, इनसे ये कनेक्ट होता है नॉर्थ सी से। जो शिपमेंट जाती है वो नॉर्थ सी से होती हुई यहाँ पे इस साकागेरक स्ट्रेट से काटागेट बे से होती हुई कोपेनहेगन से निकलती हुई यहाँ से बाल्टिक सी पे जाती है और इन कंट्रीज पे जाती है। नॉर्वेजियन सी से जनरली इतनी आपको पोर्ट लोकेशंस नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा, um, कोल्ड सिनेरियो रहता है, बट हाँ यहाँ पे भी जाती है क्योंकि हमारा नॉर्वेजियन जो नॉर्थ अटलांटिक का एक पोर्शन बनता है and that is a warm, like slightly warm water, ठीक है। Then we have the North Sea. North Sea हमारा ये वाला पोर्शन है जिसमें हमारा नॉर्वे और, uh, Denmark, Germany, Netherlands, Belgium, France and UK and Scotland, और इफ वी काउंट दैट. तो ये हमारी कंट्रीज नॉर्थ सी को सराउंड करती है। North Sea Strait of Dover से इंग्लिश चैनल से मिलती है, इंग्लिश चैनल आगे जाके यहाँ पे हमारा अटलांटिक ओशन के साथ में मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे एक छोटा सा आयरिश सी दिख रहा होगा आपको, जो कि आयरलैंड जो है, नॉर्दर्न आयरलैंड एंड आयरलैंड जो है, इनको ये यूके वाला जो पोर्शन है इसी मिलाता है। इसके बीच में एक छोटा सा वाटर बॉडी है और उसके इसके उसको बिल्कुल छोटा सा एक यहाँ पे वाटर बॉडी है जिसको हम सेल्टिक सीज बोलते हैं यहाँ पे। तो अगर एक ओवरऑल पिक्चर देखें हम तो देखा हमने कि सबसे ऊपर है Barents Sea, then we have the white Kara Sea, यहाँ पे कारा सी हो गया, फिर White Sea, then we have the Gulf of Bothnia, Norwegian Sea. उसके थोड़ा सा नीचे जाएंगे, then we have the Gulf of Finland, यहाँ पे गल्फ ऑफ रीगा है हमारा, ये बाल्टिक सी हो गया जिसको हमने बाल्टिक कंट्रीज अभी हमने देखा था। बाल्टिक कंट्रीज के यहाँ पे हमारा साकर गेट बे हो गया, साका गेरक एंड काटा काटा गेट बे हो गया एंड गल्फ ऑफ हो गया, जो कि यहाँ पे नॉर्थ सी से मिलता है। नॉर्थ सी पे यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ डोवर है जो कि हमारा इंग्लिश चैनल से मिलता हुआ यहाँ पे अटलांटिक ओशन से मिल जाता है। Though this is part of the Atlantic Ocean itself. Then here we have a one very small Irish Sea, और आयरिश सी के जस्ट नीचे हमारा सेल्टिक सी है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे एक छोटा सा चैनल है ब्रिस्टल चैनल जो कि सेल्टिक सी के पास में है। ओके, ये तो हो गई हमारी नदर्न यूरोप की बात। सदर्न यूरोप के अंदर अगर हम आएंगे तो यहाँ पे हमारा मेडिटेरेनियन सी में जो जो सीज हैं उनके बारे में हमने देखा था। अब ये आप बोलोगे कि मेडिटेरेनियन सी के अंदर सी कैसा हुआ? Mediterranean Sea is a huge body, जिसको नाम दे दिया गया है। इसके अंदर जो छोटी छोटी ये हमारी इनक्लोज्ड, ये इनक्लोज्ड भी नहीं बोलेंगे completely, partially closed water bodies हैं। यहाँ पे हमने डिफरेंट नाम दिए हैं, जैसे कि स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टार से होता हुआ यहाँ से अटलांटिक ओशन का पानी क्या हो रहा है, स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टार से मेडिटेरेनियन सी में एंटर हो रहा है। नाउ मेडिटेरेनियन सी जो है, अगर आप, uh, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट पढ़ोगे देन यू विल अंडरस्टैंड कि this is a very old water body, this is a new not new water body. तो यहाँ पे जो पानी है उसका सैलिनिटी भी हाई है। काफ़ी सारे रीज़न है कि यहाँ पे मेडिटेरेनियन क्लाइमेट रहता है, पानी का सर्कुलेशन नहीं होता है, तो इसका सैलिनिटी कंपैरेटिवली हाई है। तो मेडिटेरेनियन सी का पानी का एक्सचेंज भी देखो सिर्फ इसी एक स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टार जो है यहीं से होता है। स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टार से होता हुआ पानी अटलांटिक ओशन के साथ में एक्सचेंज होता है। यहाँ पे कौन कौन सी सीज हमको मिलती हैं देखो, if you remember from last class हमने सी ऑफ अजोव पढ़ा था, ब्लैक सी पढ़ा था, हमने यहाँ पे बोस्फोरस स्ट्रेट पढ़ा था, सी ऑफ मारमारा पढ़ा था, सी ऑफ कैरेट पढ़ा था, एजियन सी पढ़ा था, आयोनियन सी पढ़ा था, Adriatic Sea, Tyrrhenian Sea, Balearic Sea and the Ligurian Sea, ये सारे हमने पढ़े थे। Now please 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 remember these water bodies. Again आपको अगर एक जैसे बिल्कुल कि मैं आपसे पूछूं और आप मेरे को धड़ धड़ बता दो, वैसा तो मैं नहीं एक्सेप्ट कर, पॉसिबल भी नहीं, मुझे भी नहीं याद है, बट यू शुड नो। अगर एग्जाम में मुझे आ जाए कि नॉर्थ से साउथ में अरेंज करो या फिर इसको ईस्ट से वेस्ट में अरेंज करो, देन आई शुड नो कि सी ऑफ अजोव जो है मेरा ईस्टर्न मोस्ट है और जबकि मेरा बेलारिक सी जो है वो मेरा वेस्टर्न मोस्ट है। These things I should know, ठीक है, इतना हल्का फुल्का ध्यान रखना है। तो ये हमारी इंपॉर्टेंट वाटर बॉडीज हो गई हैं इसकी। Then another location which was in news was the Tawang. Tawang historically ना तिब्बत का ही पार्ट था। 1914 के अंदर जब शिमला अकॉर्ड हुआ था, जिसके अंदर मैकमोहन लाइन को डिसाइड करा गया था ब्रिटिश इंडिया एंड तिब्बत के बीच में, और उस वक्त पे तिब्बत जो है वो इंडिपेंडेंट टेरिटरी थी। तो तब तवांग जो है वो it included, they included Tawang to the British India. और उस वक्त पे ये चीज़ चाइना ने रिकॉग्नाइज नहीं करी थी। और उसके बाद में चाइना पावरफुल होता गया, उसने तिब्बत को अपने अपने पार्ट में लाना स्टार्ट करा। तो 1950 में जब तिब्बत ने अपना डी फैक्टो इंडिपेंडेंस लॉस कर दिया था, तो उन्होंने अब तिब्बत को अपनी जो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है इसमें इनकॉर्पोरेट करवा लिया था। 1959 में दलाई लामा वहाँ से भाग के तिब्बत में आ गए थे।
सॉरी तिब्बत से भाग के तवांग में आ गए थे। तवांग में इंडिया में वो स्टे कर रहे थे। तो जब हमारा 1962 में, और अभी भी चाइना बोलता है कि Tawang is actually a part of Tibet and now hence Tibet is a part of China, so Tawang is a part of China. तो इन शॉर्ट तवांग उनको लगता है कि चाइना का पार्ट है। तो वो ये जो 1914 में शिमला अकॉर्ड हुआ था इसको नहीं मानते हैं। 1962 के अंदर जब सीनो इंडिया वॉर हुआ था तब तवांग को चाइनीज कंट्रोल ने अपने अंडर ले लिया था, चाइना ने अपने अंडर कंट्रोल ले लिया था। लेकिन उसके बाद में वॉर को डिसिपेट करने के लिए चाइना ने वॉलेंटरी यहाँ से ट्रूप्स तो हटा ली थी वॉर को ख़त्म करने के लिए, और तवांग एक बार फिर से इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आ गया था। लेकिन चाइना का जो ये क्लेम है कि अरुणाचल प्रदेश का एक मेजर पोर्शन इंक्लूडिंग तवांग वो चाइना का पार्ट बनाता है, वो आज भी रखता है। तो ये हमारा जो इंडिया एंड चाइना के टेरिटोरियल डिस्प्यूट है उसके अंदर आता है। So Tawang itself is a very very beautiful country, country बोल दिया मैंने, I am very very sorry. <laughs> Tawang is a very very beautiful part, not country, of our country, very very sorry. So since we are talking about the north eastern part, Tawang, Tawang हमारा यहाँ पे फॉल करता है समवेयर हियर। तो हमारी इट्स अगेन इंपॉर्टेंट कि हम एक बार रिवाइज कर लें इसको, कौन कौन सी मेजर हिल्स है यहाँ पे। डाफला हिल है which is in the Arunachal Pradesh. Then we have the Mishmi hills here which is again at the हमारा eastern most zone of the north eastern most zone बोल सकते हो, बोल सकते हो आप of the India. Then we have the Patkai Bum, then we have the Naga hills, then we have the Barail range. इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। गारो खासी जंतिया, इसका नाम ध्यान रखना, वेस्ट टू ईस्ट लोकेशन कैसे है, पहले Garo Khasi and then Jaintia. And then we have the Mirkir hills, जहाँ पे हमारा अ, अ, कामाख्या देवी का टेम्पल भी बना हुआ है, यहाँ पे एक हमारी ब्लू रेंज करके है वहाँ पे। Then we here in the Mizoram we have the Mizo hills, जहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हमारी फॉल होती है। अब इसमें अगर मैं आपको example, for example if I ask you question कि यहाँ पे मुझे नॉर्थ टू साउथ में अरेंज करो और मैंने आपको दे दिया Mishmi hill, Naga hill, Patkai Bum and Dafla hill, तो आप उसको अरेंज कर सकते हो कि पहले मिशमी आएगा, डाफला आएगा, पटकाई आएगा एंड देन नागा हिल आएगा, है ना। इसी तरीके से ध्यान रखना है हमको। ओके, अरुणाचल प्रदेश के अंदर अगेन ये छोटे छोटे स्टेट्स के अंदर कौन सी बायोस्फीयर रिजर्व्स, कितने नेशनल पार्क्स है, ये सब ओनली आई ए एस पे हमने छोटे छोटे सेपरेट वीडियोस में भी डाल के रखा है। मैं आपको क्विकली रिवाइज करा रही हूँ। पक्खुई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि on the border of Arunachal Pradesh and Assam है, यहाँ पे कामंग रिवर के पास में। And then here we have Mehao wildlife sanctuary जो कि हमारी नॉर्थ ईस्टर्न के अंदर आती है, जो दिबांग रिवर जो है which is again a tributary of the Brahmaputra, वहाँ पे है। Uh, हमारी इरिंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, डी साइलेंट रहता है, इरिंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये भी यहाँ पे है, uh, which is also on the Dibang river. Then we have the Namdapha wildlife sanctuary, again a very very beautiful, uh, sanctuary, Namdapha wildlife sanctuary, ये भी हमारी अरुणाचल प्रदेश के अंदर फॉलो होती है। सो ये चार ध्यान रखना है, Pakhui which is on the border of the Assam and Arunachal Pradesh, Ering wildlife sanctuary, Mehao wildlife sanctuary and Namdapha wildlife sanctuary. ठीक है, अनदर इंपॉर्टेंट लोकेशन था हमारा ताइवान स्ट्रेट। अब ताइवान को सबसे पहले तो चाइना जो है वो एक इंडिपेंडेंट कंट्री नहीं मानता है, ये इसको वन चाइना या फिर वन मेनलैंड चाइना के अंडर ही मानता है। यहाँ पे ताइवान स्ट्रेट है एक छोटा सा 110 माइल का वाइल्ड चैनल है जो कि चाइना को इस ताइवान आइलैंड से सेपरेट करता है। अब ध्यान रखने की बात यह है कि इसको फॉर्मोसा स्ट्रेट भी बोलते हैं या फिर इसको ताई हाई द ताई सी भी बोलते हैं। ताइवान स्ट्रेट जो है it makes up a part of the South China Sea का एक पार्ट है जो कि साउथ चाइना सी को ईस्ट चाइना सी, ये रहा ईस्ट चाइना सी, ये रहा साउथ चाइना सी, जिसके बारे में भी हम आज बात करेंगे, इन दोनों को यहाँ से लिंक करता है। ये इसके बारे में तो खैर डिप्लोमेटिकली हम नहीं जाएंगे ताइवान का क्या सिचुएशन है, हमको बस ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे फॉर्मोसा स्ट्रेट या ताइवान स्ट्रेट किसको मिला था, East China Sea and South China Sea को। Then a very small country हमारी एल सल्वाडोर। एल सल्वाडोर जो है it has become the only country जिसने बिटकॉइन को एज ए लीगल टेंडर बना दिया है। अब ये जब मैंने इसको थोड़ा सा सर्च करना स्टार्ट करा तो मुझे इनका जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ही बहुत ही खूबसूरत लगा था। एल सल्वाडोर कंट्री कहाँ आती है? सेंट्रल अमेरिका के अंदर। ये जो हमारा पनामा वाला पोर्शन है ना, यहाँ पे आती है ये बिल्कुल। And this is the only country जिन्होंने बिटकॉइन को लीगलाइज कर दिया है और इन्होंने एक पूरा entire city, they are planning to build an entire city based on the crypto currency bitcoin, और इसको नाम भी ये बिटकॉइन सिटी ही देंगे, जिसमें लगभग एक बिलियन बिटकॉइन बॉन्ड से फंड करा जाएगा इसको। अब ये जो सिटी है it is located in the Conchagua volcano, ठीक है। अब ये क्या कर रहे हैं, ये एल सल्वाडोर में इन्होंने आई थिंक हाँ इस तरीके से देखो, ये इन्होंने लार्ज जियो एक थर्मल पावर प्लांट प्लांट है विच इज विच ये जो एनर्जी है ना जियोथर्मल की, जो वोल्केनिक, ये जो वोल्केनो है टेपेका वोल्केनो, उससे और जो जियोथर्मल पावर प्लांट है, इन दोनों से एनर्जी को जनरेट करके यहाँ पे बहुत बड़े सुपर कंप्यूटर्स लगाए गए हैं जो कि बिटकॉइन के लिए जो मैं जो I am not very very thorough with this कि किस तरीके से माइनिंग होता है, but I think you have to solve some mathematical equations and something happens, तो उससे आप बिटकॉइन माइन करते हो। तो यहाँ पे इन्होंने इस एनर्जी का यूज़ करके ये कंप्यूटर्स चलाते हैं, huge huge amount of computer जिनसे बिटकॉइन की माइनिंग करी जाती है। सो, अभी बिटकॉइन भी आई थिंक एक लिमिटेड नंबर में थे, तो उनका भी नंबर, तो ये मतलब द पॉइंट इज कि they are using such a big facility to mine bitcoin so that they can develop a bitcoin country here. A very amazing concept. Again हमारा सुएज कनाल न्यूज़ में था क्योंकि यहाँ पे इस तरीके से एक जो शिप है वो स्टक हो गया था for days and days and days and यहाँ पे ट्रैफिक जैम हो गया था, ठीक है। तो ये इस तरीके से सुएज कनाल है ना। Suez Canal is an artificial sea level. अभी तक जो हमने स्ट्रेट्स पढ़े हैं वो नेचुरल स्ट्रेट्स हैं, जैसे कि बाब अल मंदब है, यहाँ पे नेचुरल स्ट्रेट है। नेचुरली इस सिनाई पेनिनसुला पे, this is my Sinai Peninsula, S N A I Sinai Peninsula, इस सिनाई पेनिनसुला में किसी भी तरह का वाटरवे नहीं है, तो आर्टिफिशियली ब्रिटिश ने यहाँ पे, ब्रिटेन ने यहाँ पे एक चैनल बनाया था। इसलिए बनाया था ताकि पहले उनको क्या करना था कि अगर उनको शिपमेंट लेके आना है तो अफ्रीका में पूरा घूम के केप ऑफ गुड होप से होते हुए फिर वो इंडियन ओशन के पास यहाँ पे पहुँचते थे, फिर यहाँ से ट्रेड कर पाते थे। अब वो लोग ऊपर से क्यों नहीं आ जाते? ऊपर से इतना कोल्ड रहता था कि यहाँ से आना मुश्किल नहीं था, यहाँ पे वाटरवेज पॉसिबल नहीं है, आज भी नहीं है। तो यहाँ से जब ये पूरा अफ्रीका को घूम के आते थे तो ये लगभग ग्यारह हज़ार नॉटिकल माइल को घूम के पूरा एक महीना लगा के यहाँ पे पहुँचते थे। तो यहाँ पे सिनाई पेनिनसुला पे इस सुएज कनाल की खुदाई करी गई, यहाँ पे एक आर्टिफिशियल कनाल बनाई गई जिससे जो पूरी डिस्टेंस है वो 43 परसेंट तक रिड्यूस हो गई है। अब आपको लंदन से यहाँ पे अरेबियन गल्फ तक पहुँचने में सिर्फ चौदह दिन लगेंगे और यहाँ पे सिर्फ बारह हज़ार किलोमीटर का रास्ता रह गया है। So it saves your time, it saves your money, it saves your fuel and it saves your man power also, ठीक है। तो ये इसका एडवांटेज था। तो सुएज कनाल इस तरीके से दिखती है, ये मतलब लगता भी है कि इस तरीके से इस इस पूरी ज़मीन के एरिया को काट के Mediterranean Sea and Red Sea को यहाँ पे मिलाया गया है। तो ये हमारा सुएज कनाल है, इसका लोकेशन ध्यान रखना है हमको। Then we have the Addu atoll. Addu atoll जो है ये एक्चुअली एक अटोल है यहाँ पे, मालदीव्स का एक छोटा सा आइलैंड है यहाँ पे, which is a very strategic location in the Indian Ocean. और ये इसके आर्किपेलागो का सेकंड लार्जेस्ट सिटी है यहाँ पे। यहाँ के प्रेसिडेंट इब्राहिम मोहम्मद ने बोला था कि मालदीव्स ने ऐसा कोई डिसीजन नहीं लिया है कि वो जो सदर्न अद्दू अटोल है उसको इंडियन कॉन्सुलेट के लिए ओपन करेंगे क्या। हालांकि ये तो हो गया कि वो न्यूज़ में क्यों है, हमें ध्यान रखना है कि इसकी लोकेशन कहाँ है। यहाँ पे इसकी लोकेशन है मालदीव्स के अंदर, ये चागोस आर्किपेलागो के ऊपर है यहाँ पे, इस तरीका ये दिखता है। ना ये पूरा का पूरा कोरल से बना हुआ है, ठीक है। अटोल किस तरीके से बनता है मैं आपको एक हल्का सा कॉन्सेप्ट दे रही हूँ। बाकी अटोल्स, ये अटोल्स वगैरह किस तरीके से बनते हैं, बैरियर, देखो मैं आपको बहुत क्विकली बताती हूँ कि अटोल्स या फिर जो हमारे कोरल रीफ्स होते हैं ना, वो किस तरीके से इस तरीके से डिफरेंट स्ट्रक्चर्स बनाते हैं। तो एक थ्योरी ऑफ सब्सिडेंस है जिसको हम ज्योग्राफी ऑप्शनल के अंदर पढ़ते भी हैं। तो इसमें क्या होता है कि ये जो हमारा वोल्केनिक ओरिजिन का माउंटेन है ये धीरे धीरे नीचे की तरफ सबसाइड होता है और जो कोरल्स हैं वो पहले इसके बाहर बॉर्डर एरिया में बनना स्टार्ट होती है। धीरे धीरे ये सब्सिडेंस होता जाता है, कोरल्स यहाँ पे बनते जाते हैं, लगून यहाँ पे क्रिएट होता जाता है और यहाँ पे इवेंचुअली पूरा लगून बड़ा क्रिएट हो जाता है। ये पूरा जो वोल्केनिक माउंटेन था पूरा सब्सिडेंस हो जाता है और यहाँ पे एक अटोल बन जाता है। तो इनिशियली ये as as a fringing reef, fringing reef मतलब जो बॉर्डर एरिया में बनी, आसपास इसको फ्रिंज कर दिया, जैसे आपने सुना भी होगा कि कपड़ों में फ्रिंज होती है। जैसे जैसे सब्सिडेंस होता जाता है ये कोरल, ये जो फ्रिंजिंग रीफ है धीरे धीरे ग्रो करती रहती है, इसके चारों तरफ एक बैरियर टाइप बना लेती है इस तरीके से। और इवेंचुअली जब ये पूरा माउंटेन सबसाइड हो जाता है तो यहाँ पे हमारा एक लगून क्रिएट हो जाता है और इसको हम अटोल बोलते हैं। तो ये जो आपको दिख रहा है ना, ये एक अटोल है यहाँ पे, ठीक है। So this is my Addu atoll. उसके बाद में एक छोटा सा न्यूज़ था 2021 में यूएन क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो हुई जो हुई थी सी ओ पी टू ट्वेंटी सिक्स, उन्होंने कंक्लूड जो कि भी ग्लासगो के अंदर हुई थी, इन्होंने डिसाइड करा था कि 2022 के अंदर जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का ट्वेंटी सेवेंथ मीटिंग होगा वो शर्म अल शेख जो कि इजिप्ट के अंदर है वहाँ पे होगा और ट्वेंटी एट्थ एडिशन यूएई के अंदर होगा। शर्म अल शेख एक बहुत ही खूबसूरत सिटी है। ये है कहाँ पे? सिनाई पेनिनसुला के बिल्कुल बॉर्डर पे, यहाँ पे इजिप्ट में है ये। ये यहाँ पे रेड सी है इसका, तो आप यहाँ पे रेड सी बीचेस को देख सकते हो, यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत है ये। Now since we are talking about this, it is important कि we talk about the whole location की कहाँ पे है। Uh, अगर हम एशियन मिडिल ईस्ट की बात करते हैं तो ये कंट्रीज़ हम पहले भी काफ़ी बार कर चुके हैं। और जो मैं आपको बता रही थी ना कि एक बार जो हमने प्रीवियसली मैप मेकिंग करी है ना, मैप mapping के वीडियोस करे हैं, आप प्लीज़ एक बार उनको देख लेना। ये चीज़ हमने उसमें बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करी है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ से निकलता है, कौन सी हमारे लैंडलॉक्ड कंट्रीज़ हैं, कौन सी हमारी कौन सी वाटर बॉडी के अंदर ओपन होती है। This is very important. यहाँ पे जॉर्डन को लेके UPSC में पहले एक क्वेश्चन आया था, it is a very simple question, बस एक सिंपल ट्रिक से एलिमिनेट करना था and the two marks was yours. So इसको एक बार प्लीज़ आप पहले वाले क्लासेस में भी देख लेना। बट इसका फिजिकल मैप क्या है, यहाँ पे कौन कौन से पेनिनसुलाज एंड डेजर्ट्स हैं। देखो ये सिनाई पेनिनसुला है जिसके ऊपर यहाँ पे सुएज कनाल बनाया गया है, इसको ध्यान रखना, this is important from the UPSC perspective. यहाँ पे हमारी दो रिवर्स हैं, यूफ्रेट्स एंड एंड टिग्रस रिवर, जो कि पर्शियन गल्फ के अंदर फॉल होती है, यहाँ पे ये आके ज्वाइंट हो जाती है, फिर आके मिलती है। सीरियन डेजर्ट है हमारा यहाँ पे, अरेबियन पेनिनसुला है एंड रुबल खाली है जो कि हमारा यहाँ पे यूएई, ओमान, यमन, यहाँ पे ये स्प्रेड है पूरा, कि Saudi Arabia, Oman and Yemen के अंदर स्प्रेड है यहाँ पे हमारा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे हमारा एंटोलिनिया है। एंटोलिया कहाँ पे है हमारा? ये जो टर्की वाला पोर्शन है यहाँ पे एंटोलिया है। Then we have the Taurus mountains also. Taurus mountain is again यहाँ पे सीरिया टर्की वाला जो बॉर्डर है यहाँ पे हमको टॉरस माउंटेन दिखता है। Then we have our Armenian highland. Armenian highland हमारी काउकस एंड अर्मेनियन हाईलैंड जो है वो हमारी सेंट्रल एशिया के पास में चली जाती है, उधर अभी हम नहीं जा रहे हैं। Another important location is the Pakke tiger reserve, या फिर जिसको पक्खुई टाइगर रिजर्व भी बोलते हैं। इसको 2016 के अंदर इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड मिला था in the category of what? In the category of conservation of threatened species for its hornbill nest adoption programme. ये जो पक्खे टाइ पक्खे टाइगर रिजर्व है इसके दोनों तरफ एक साइड में बारेली रिवर है या जिसको हम कामंग रिवर भी बोलते हैं, और दूसरे साइड में पक्खे टाइगर रिजर्व पक्खे रिवर है। तो ये दोनों ईस्ट एंड वेस्ट डायरेक्शन में, ईस्ट में यहाँ पे पक्खे रिवर है और वेस्ट के अंदर हमारी कामंग या भारेली रिवर है, इसके बीच में ये पक्खे टाइगर रिजर्व हमारा आता है। मैंने आपको बताया था कि पक्खे टाइगर रिजर्व आपका अरुणाचल एंड आसाम की बॉर्डर के अंदर आता है, तो आपको कभी इतना कंफ्यूजिंग नहीं पूछेंगे कि पक्खे अरुणाचल के अंदर है या आसाम के अंदर है, क्योंकि ये बॉर्डर एरिया पे है यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा हमारी कौन कौन सी हैं, जैसे बक्सा हो गई है जो कि हमारी वेस्ट बंगाल वाले एरिया में आ जाता है। Then we have the Manas which is in Assam, Nameri हो गया है, Namdapha which is in Arunachal Pradesh, Pakke which is on the border and Kaziranga which is in the Assam. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व्स हमें याद रखने हैं। अगेन इनका ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन याद रखना, Buxa, Namas, Nameri, Pakke and Namdapha and Kaziranga and Namdapha. Buxa हमारा वेस्टर्न मोस्ट है, नामदपा हमारा ईस्टर्न मोस्ट है, थोड़ा सा ध्यान रखना यहाँ पे, ठीक है। ओके, यहाँ पे इसके अलावा आसपास में जो पेरिनियल स्ट्रीम्स है जिसके अंदर नामेरी, खारी, खाई, खायरी, कामंग रिवर, यहाँ पे अच्छा सेशा ऑर्चिड सेंचुरी भी है which is the I think the only orchid orchid sanctuary of India, Arunachal Pradesh के अंदर है ये सेशा ऑर्किड। देखो स्टकिंग ना, सेशा ऑर्किड सेंचुरी जो है ये हमारी अरुणाचल प्रदेश के अंदर, it's again a very beautiful. अच्छा, टाइगर रिजर्व्स इंडिया के अंदर कौन कौन से हैं, कहाँ पे हैं, ये स्टेट वाइज जब करोगे तो ज़्यादा इजीली याद हो जाएगा। और स्टेट वाइज टाइगर रिजर्व हमने ओनली I S पे काफ़ी बार कवर करके रखा है। अभी भी हम लोग हर एक स्टेट के अंदर कौन से इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं उनके बारे में कर रहे हैं एंड टाइगर रिजर्व कौन कौन से हैं इसके बारे में ऑलरेडी हमने एक काफ़ी अच्छा काफ़ी अच्छा वीडियो डाल के रखा है, आप उसको प्लीज़ एक बार रिफर कर लेना क्योंकि ये सारे लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं, इसमें आपका मैपिंग क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। और इसकी सबसे अच्छी ट्रिक होती है, आप ये ध्यान रखो कि कौन सी स्टेट के अंदर टाइगर रिजर्व नहीं है, तो आप बहुत इजीली एलिमिनेट कर सकते हो। तो आप एलिमिनेट कर सकते हो एंड नाम से भी कभी कभी आपको पता चल जाएगा, जैसे सरिस्का, रणथंभौर, मुकुंदरा हिल्स, ये सारे राजस्थान के अंदर आ जाएंगे। राजा जी कॉर्बेट हो गया, ये हमारे उत्तराखंड के अंदर आ जाएंगे। और सबसे जो कंफ्यूजिंग वाला पोर्शन होता है वो हमारा ये सदन वाला पोर्शन होता है, तो इसको आप थोड़ा ध्यान से एक बार देख लेना, इसको हमने बहुत अच्छे से पहले एक्सप्लेन करा है। सो मैं आपको वापस एक्सप्लेन इसको यहाँ पे नहीं करूँगी, rather I will share the link, ठीक है, मैं इसका लिंक शेयर कर दूँगी। राइट, नेक्स्ट हमारा, अच्छा <laughs> ये मुझे फोटो बड़ी अच्छी लगी थी जब मैं पढ़ रही थी इसके बारे में, so it's just for the good hopes. अच्छा, डिएगो गार्सिया हमारा न्यूज़ में था। डिएगो गार्सिया क्या है? डिएगो गार्सिया इंडियन ओशन के अंदर एक आइलैंड है जो कि ब्रिटिश टेरिटरी है। ये चेगोज आर्किपेलागो का ही एक पार्ट है। यहाँ पे सबसे पहले पुर्तगीज यहाँ पे आए थे, उसके बाद में फ्रेंच सेटल हुए नाइनटीन सेवनटीन नाइन्टीज़ के आसपास में। उसके बाद में जो नेपोलियन वॉर हुआ था उसमें फ्रेंच से ये फिर ब्रिटेन के पास चला गया था। तो तब से ब्रिटेन ने 1965 से इसको चेगोज आर्किपेलागो जो मॉरिशस से सेपरेट कर लिया और चेक इस डिएगो गार्सिया पे इस पे actually Mauritius is also claiming कि this is a part of them, so Britain should go from here, but it's Britain, Britain being Britain. तो एनी हो, तो यहाँ पे ये एक्चुअली ना स्ट्रैटेजिक लोकेशन है। देखो अभी आप बोलोगे कि ब्रिटेन तो यहाँ पे है, अटलांटिक ओशन के पास उनका होना चाहिए, बट ये यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ओशंस के अंदर अपने स्ट्रैटेजिक लोकेशन के लिए कुछ आइलैंड्स पे अपने मिलिट्री बेस बना के रखते हैं। So these are their planning, military planning का एक पार्ट होता है। तो हमारे हमको ध्यान के रखना है कि डिएगो गार्सिया कहाँ पे है, this is an island in Indian Oceans. अच्छा, एक इस्लामिक स्टेट खोरासन प्रोविंस है जो कि एक इस्लामिक स्टेट ग्रुप का एफिलिएटेड रीजन है। आपको ये ध्यान रखना है कि है कहाँ पे। तो इनका जो ओरिजिनल खोरसम है ना, it it covers the modern part of Afghanistan, little bit part of the Pakistan, Uzbekistan, Turkmenistan, इतना इनका पूरा पोर्शन है। बट अभी इन्होंने उसके बाद में 2019 में बोला कि जो पाकिस्तान सेक्शन था उसको यहाँ से इन्होंने सेपरेट कर दिया था। So it is also an extreme and violent jihadist group group है अफगानिस्तान के अंदर। कामंग रिवर है, अभी अभी हमने देखा था कामंग रिवर अरुणाचल प्रदेश में से निकलती है। यहाँ पे एक अर्थक्वेक हुआ था जिसकी वजह से लैंडस्लाइड हो गई थी, तो जहाँ जिसकी वजह से कामंग रिवर के अंदर मास फिश डेथ हो गई थी। क्यों हुआ? लैंडस्लाइड होने की वजह से क्या हुआ कि वो जो मडी वाटर था, मडी वाटर में ऑक्सीजन की कमी से उनके जो फिल्स होते हैं फिशेस के, वो ब्रीथ नहीं कर पाई and a lot of fishes died उस डंपिंग की वजह से। um, तो इसका पानी काफ़ी टर्बिडिटी रिड्यूस हो गया था, जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो काफ़ी कम हो गई थी। कामंग रिवर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये ब्रह्मपुत्र की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी बनती है यहाँ पे। और यहाँ पे Kaziranga national park and Pakhui, जिसके बारे में अभी अभी हमने देखा था, which is located very near to the Kameng river. ये हमारा कामंग रिवर है, राइट। अनदर लोकेशन हमारे पंजाब ने इंडस रिवर डॉल्फिन को कंजर्व करने के लिए पंजाब का wild preservation wing has proposed to protect the Indus dolphin. Indus dolphin हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इस तरीके दिखती है, वेरी वेरी क्यूट स्पीशी। ये जो इंडस डॉल्फिन है आईयूसीएन में इनको एंडेंजर्ड में एंडेंजर्ड के अंदर क्लासीफाई करके रखा है। पंजाब ने इनके कंजर्वेशन के लिए 2019 में इनको state aquatic animal, important, Punjab का स्टेट एक्वेटिक एनिमल क्या है? इंडस डॉल्फिन है। आईयूसीएन के कौन सी कैटेगरी में आता है? एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आता है। ये पाकिस्तान के अंदर भी मिलती है, इंडिया के अंदर भी मिलती है। 2007 में बहुत ही viable population of Indus dolphin जो है वो डिस्कवर करी गई थी पंजाब के हरिके वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर और लोअर व्यास रिवर के अंदर। ये बड़ी मतलब अच्छी unique and very calm and peaceful and friendly species है। ये फंक्शनली ब्लाइंड होती है, तो ये ना इको लोकेशन पे वर्क करती है। इको लोकेशन में क्या होता है, जैसे बैट होते हैं वो भी करते हैं, तो आप एक साउंड छोड़ते हो, वो साउंड आप एको करके वापस आपके पास कब आ रहा है उसके बेसिस पे ये कम्युनिकेट करते करते हैं, हंट करते हैं and they walk and talk. Walk and talk तो हो गया, मतलब उसी के बेसिस पे ये अपना वर्क करते हैं। सो ये इकोलेशन वाली नेविगेशन प्रॉपर्टी पे वर्क करते हैं। अफगानिस्तान में हजाराज एक एथनिक ग्रुप है जो कि न्यूज़ में था। They are being believed as an descendant of the Mongol empire. Genghis Khan जो हमारे हैं उसका एक उनके उनके डिसेंडेंट्स माने जाते हैं कि उन्हीं की फैमिली में से ये आते हैं। आपको ये ध्यान रखना है हजाराज कहाँ पे न्यूज़ में रहा था, ये अफगानिस्तान के अंदर न्यूज़ में रहा था। Then we have one of the Tiwa tribe and the Wanchua festival, बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल मिस मत करना, बहुत ध्यान से सुनना। तीवा ट्राइब्समैन एक फेस्टिवल मनाते हैं, वानचुआ फेस्टिवल। इसके अंदर ये इस तरीके से सर्कल में आके गाने गाते हैं, डांस करते हैं, कुछ रिचुअल्स होते हैं उनके अपने अपने पूरे जो नेटिव अटायर होते हैं उसके अंदर आते हैं, कुछ रिचुअल्स होते हैं उनको ये सेलिब्रेट करते हैं। और इनका रीज़न ये होता है ताकि इस बार इनकी जो फसल हो वो बहुत अच्छी फसल हो नेचर की कृपा से। तो ये बेसिकली नेचर की पूजा करते हैं ताकि उनकी फसल अच्छी हो।
तीवा जो है वो उनको लालुंग भी बोला जाता है। ये आसाम, मेघालय, इसमें कुछ पोर्शन अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश, म्यान, मणिपुर के अंदर भी मिलते हैं। ये इनकी एक इंडिजीनियस कम्युनिटी है। तीवा ट्राइब कहाँ मिलती है और वानचुआ फेस्टिवल कौन मनाता है, कहाँ पे मनाया जाता है, ये दो न्यूज़ याद रखनी है। तो ये इस तरीके से अपना पूरा अपने अपनी ट्रेडिशनल अटायर के अंदर इस तरीके से ये फेस्टिवल को मनाया जाता है। देन वानियार्स जो है वो न्यूज़ में था, क्योंकि वानियार्स एक ट्राइब है जो कि तमिलनाडु के अंदर one of the most consolidated and largest backward class के अंदर आती है ये, ठीक है, ये बैकवर्ड कम्युनिटीज इन तमिलनाडु की। तो इनका, इन्होंने 1980 के अंदर मैसिव प्रोटेस्ट करा था कि इनको 20 परसेंट रिजर्वेशन दिया जाए स्टेट में और 2 परसेंट रिजर्वेशन दिया जाए सेंट्रल स्टेट में। लेकिन मद्रास हाई कोर्ट ने, और जब ये तमिलनाडु ने दे भी दिया था, लेकिन जब ये दिया था तो उनके पास कोई सेंसस बैकअप नहीं था। तो मद्रास हाई कोर्ट ने इस, ये जो उन्होंने 10.5 परसेंट स्पेशल इंटरनल रिजर्वेशन दिया था तमिलनाडु गवर्नमेंट ने, इसको हटा दिया, इसको कैंसिल कर दिया है। उन्होंने बोला कि ये कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट है, प्लस आपके पास कोई बैकअप नहीं है, तो आप एक पहले सेंसस लेके आओ, बैकअप लेके आओ, then we will see about that. तो हमको ये ध्यान रखना है कि वानिया ट्राइब्स हमको कहाँ मिलती है, sorry not tribe, I am very very sorry, community हमको कहाँ मिलती है, ये हमको मिलती है तमिलनाडु के अंदर। ओके, अब फिलीपींस एंड चाइना का साउथ चाइना सी डिस्प्यूट है जो कि ख़त्म ही नहीं होता है, बट हमारे लिए यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिलीपींस ने अपना जो मिलिट्री रीसप्लाई था इस मिशन के लिए फॉर कंट्रीज ट्रूप, जो कि एक अटोल जिसका नाम है सेकंड थॉमस शॉल, जिसको हम आयुगिन शॉल के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रख लो कि बस कहाँ पे है थॉमस शॉल या फिर आयुगिन शॉल कहाँ पे है, ये साउथ चाइना सी के अंदर है, इसको वापस से रिज्यूम कर दिया है। तो अभी डिस्प्यूट क्या है हमको वो ध्यान रखना है। साउथ चाइना सी क्या है, साउथ चाइना सी का आप लोकेशन देखोगे यहाँ पे तो ये पैसिफिक ओशन का ही एक आर्म है यहाँ पे एक्सटेंडेड, कहाँ पे है, साउथ ईस्ट एशिया के पास में। अभी हमने देखा था कि ताइवान स्ट्रेट हमारा जो है या फिर फॉर्मोसा स्ट्रेट जो था वो क्या कर रहा था, East China Sea and South China Sea को मिला रहा था। तो ये जो साउथ चाइना सी है यहाँ पे डिस्प्यूट है। साउथ चाइना सी आसपास में काफ़ी सारी कंट्रीज जैसे कि Vietnam, Philippines and and Borneo, इन सबसे इसका बॉर्डर मिलता है। लेकिन चाइना ने यहाँ पे अपना जो एक्सटेंशन है वो बहुत ज़्यादा कर लिया है कि बाकी कंट्रीज़ की जो हमारी ई ई जेड होता है वहाँ से ये एंटर हो रहा है। ये ईस्ट चाइना सी से ताइवान स्ट्रेट से कनेक्ट होता है और इसके पास में जो फिलीपींस सी है वहाँ से ये लूजोन स्ट्रेट, लूजोन एक जगह है फिलीपींस के अंदर, वहाँ से आ, है लूजोन स्ट्रेट से ये मिलता है। तो दो हो गए Philippine Sea and South China Sea को मिलाती हुई स्ट्रेट कौन सी हो गई, Luzon strait. Taiwan strait क्या है? East and South China Sea को मिला रही है यहाँ पे। अब इसकी जो बॉर्डरिंग स्टेट है उसके बारे में देखो कि क्या कंफ्यूजन है। आपको यहाँ पे डिफरेंट कलर की लाइंस दिख रही होंगी। अच्छा, आपको जो रेड वाली लाइन दिख रही है ना, ये, ये, अ, चाइना का क्लेम है। चाइना इज सेइंग कि ये पूरा मेरा पार्ट है, बट आपको यहाँ पे कुछ और भी दिखेंगी। जैसे आपको यहाँ पे ये पर्पल वाली, अभी देखो जहाँ पे मेरा पेन चल रहा है, ये पर्पल वाला पोर्शन फिलीपींस इज सेइंग कि this is under my territory. And then here you see one blue, अभी देखो ये वाला जो चल रहा है, ये ब्लू वाला, this is Vietnam is saying कि bro this is my territory, you are coming in my territory, ठीक है। एंड यहाँ पे ब्रुनई है, ब्रुनई ये येलो वाला है, इट इज सेइंग कि ये मेरी टेरिटोरी है। तो यहाँ पे मल्टीपल कंट्रीज का मल्टीपल अधिकार जमाने की वजह से यहाँ पे काफ़ी, अम, डिस्प्यूट चलता है। लेकिन चाइना बहुत पावरफुल है, तो China is side lining everything everyone. तो चाइना ने अपना पूरा यहाँ पे अधिकार जमा के रखा है। इट इज सेइंग कि यहाँ पे मैंने नाइन डैश लाइन एक बनाया है, एंड नाइन डैश लाइन वो है जो चाइना का मरीटाइम क्लेम है। सही है नहीं सही है, बाकी कंट्रीज को इंक्लूड कर रहा है नहीं कर रहा है, that is a separate portion. तो यहाँ पे इस साउथ चाइना सी के अंदर यही डिस्प्यूट है कि बाकी कंट्रीज भी अपना यहाँ पे अधिकार जमा रही हैं, अधिकार जमा, यहाँ पे देखो ना रिसोर्स रिच है ये, and this is a very important strategic location for the maritime shipment also. So it's all a tussle of power and control. तो यहाँ पे बाकी ना कुछ आइलैंड्स हैं, जैसे कि पारासल आइलैंड है जिसपे चाइना, ताइवान एंड वियतनाम, यहाँ पे देखो ये यहाँ पे तीनों कंट्रीज बोल रही हैं। ताइवान को तो हालांकि चाइना कंट्री कंसीडर ही नहीं करता है, बट स्टिल, uh, वी तो डू। तो ताइवान, चाइना एंड, uh, ताइवान, देखो वियतनाम, <laughs> ताइवान एंड चाइना का यहाँ पे वो बोल रही है कि हमारा क्लेम है। देन हमारा यहाँ पे एक स्पार्टले आइलैंड है, स्पार्टले आइलैंड को Taiwan, Taiwan, Malaysia, Brunei, Philippines, Vietnam ये सब क्लेम कर देंगे, हमारी सोवरेनिटी रहेगी। यहाँ पे स्कैटर्ड आइलैंड्स है। यहाँ पे एक हमारा स्कारबो आइलैंड है, स्कारबो आइलैंड पे फिलीपींस, चाइना एंड ताइवान का, अ, क्लेम बताया जा रहा है। तो ध्यान क्या रखना है कि पहले तो आसपास के सराउंडिंग कंट्रीज कौन सी हैं, इंपॉर्टेंट आइलैंड्स कौन से हैं, पारासल, स्पार्टलैंड, स्कारबो आइलैंड है। ऐसे तो बहुत सारे हैं, सारे याद नहीं रख पाओगे, आपको बस थोड़ा सा याद। इसके बाद हमारा एक और लोकेशन न्यूज़ में था, which is our Mullaperiyar dam. Mullaperiyar dam कहाँ पे है? केरला में है। न्यूज़ में क्यों था ये? क्योंकि केरला गवर्नमेंट ने एक डिसीजन लिया था, उसको विड्रॉ कर लिया था। डिसीजन ये था कि तमिलनाडु सरकार तमिलनाडु को पंद्रह ट्री काटने का पहले परमिशन दिया था, उसके बाद में जिन जिन लोगों ने, जिन ऑफिशियल्स ने ये सेंक्शन ऑर्डर करा था, ये, अ, ऑर्डर दिया था, उनके अगेंस्ट भी एक्शन लिया गया है। बट मुल्ला पेरियार डैम जो रिजर्वायर है ये ग्रेविटी डैम है और ये बहुत पुराना है। तो हम जो ड्रिप आपने पढ़ा होगा जिसमें हम, अ, जिसमें वर्ल्ड बैंक भी एसोसिएट करता है, फंडिंग करता है, फाइनेंशियल असिस्टेंस देता है, इसमें इसकी रिस्ट्रक्चरिंग हो रही है, डैम की रिस्ट्रक्चरिंग हो रही है, क्योंकि इंडिया में बहुत सारे जो डैम्स हैं वो बहुत पुराने हैं। If you remember the quote, Jawaharlal Nehru ने एक बार बोला था कि Dams are the new temples of India, ठीक है। तो इट्स डैम का प्रॉब्लम क्या है ना कि इनका स्ट्रक्चर जितना वीक होता जाएगा उतना ही ये डेंजर बनते जाएंगे, क्योंकि ये जो अगर ये मान लो क्रैक हो गया किसी दिन तो ये पूरी स्ट्रक्चर गिर जाएगी यहाँ से, और ये जो पानी रिजर्वायर के अंदर है ये पूरा एक साथ में फ्लड होता हुआ नीचे डाउन स्ट्रीम पे जाएगा and it will cause a huge flood. तो मुल्ला पेरियार डैम लोकेटेड कहाँ पे है? केरला में है। Um, ये ऑपरेटेड होता है तमिलनाडु के द्वारा। Um, 1886 की एक लीज थी 999 सालों के लिए, जिसको पेरियार लेक लीज अग्रीमेंट बोलते हैं, उसके जो साइन करी थी महाराजा ऑफ त्रावणकोर ने and secretary of state of India for the Periyar irrigation work के लिए इसको साइन करा था। So this is a very very old dam. तो यहाँ पे इसका जो कंस्ट्रक्शन है 1887 से 1895 के बीच में हुआ था, जिसके अंदर जो, um, रिवर का पानी है उसको रीडायरेक्ट कर दिया गया था towards the Bay of Bengal instead of the Arabian Sea. तो पूरी डायरेक्शन यहाँ पे चेंज कर दी गई थी ताकि जो मदुराई मद्रास प्रेसिडेंसी के अंदर आता था वहाँ पे एरिड एरिया के अंदर इरिगेशन फैसिलिटीज़ को यूज़ करा जा सके। And also this is a very beautiful example you can give in the irrigation facilities also, मतलब you know like evolution of irrigation facilities. This is a very very old dam. तो this is located where? This is located at the Mullayar and Periyar, और इन्हीं के नाम से बना हुआ है मुल्ला पेरियार डैम, ठीक है। मुल्लायर एंड पेरियार के कॉन्फ्लुएंस पे ये बना हुआ है केरला के इडुक्की डिस्ट्रिक्ट के अंदर। इतनी चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। उसके बाद केदारनाथ अभी न्यूज़ में रहा था क्योंकि यहाँ पे आदि शंकराचार्य का एक 12 फुट का स्टैचू जो है वो अनवेल करा गया था। यहाँ पे हमारे प्राइम मिनिस्टर गए थे इसको अनवेल करने के लिए and this was live on the TV and it was a very beautiful ceremony also. तो हमको ध्यान ये रखना है कि है कहाँ पे, और आदि शंकराचार्य का आपको ध्यान रखना है कि आदि शंकराचार्य जो है वो केरला के अंदर पेरियार रिवर के बैंक कालादी विलेज पे यहाँ पे इनका जन्म हुआ था और ये गोविंदाचार्य के शिष्य थे। He was constantly on the move learning. इन्होंने अद्वैता वेदांता वाली जो फिलोसफी है उसको काफ़ी प्रोपोगेट करा था एंड ही ऑल्सो चैलेंज्ड जो प्रिवेलिंग फिलोसॉफिकल ट्रेडिशंस हुए थे including Buddhism and Jainism also. तो ये है इनका, uh, अगर आप देखोगे ना तो इसकी लोकेशन आपको ध्यान रखना है कि केदारनाथ की लोकेशन कहाँ पे है, ठीक है। एंड आदि शंकराचार्य का यहाँ पे स्टैचू रिवील करा गया, पूछा जा सकता है सिंपल एक सिंपल सा और बहुत ही लोकेशन था हमारा पोचमपल्ली विलेज। पोचमपल्ली विलेज जो है इसको UNWTO which is United Nations World Tourism Organization के द्वारा बेस्ट टूरिज्म विलेज का अवार्ड दिया गया है। ये जो बेस्ट टूरिज्म विलेज का एक है, ये ग्लोबल इनिशिएटिव है ताकि जो गांव का कल्चर एंड ट्रेडिशन है उसको प्रिजर्व रखा जा सके, उस डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट करा जा सके और वहाँ पर बायोडाइवर्सिटी के सेफ गार्ड के मेजर्स लिए जा सके। And it also enhances the opportunity for the villages also कि वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी होगी तो वहाँ पे रूरल टूरिज्म को और जो हम जिसको बोलते हैं ना कि इको टूरिज्म, दैट ऑल्सो उसको सपोर्ट करने के लिए ट्रेनिंग दी जाती है, उनको अपॉर्चुनिटीज़ दी जाती हैं। तो पोचमपल्ली है कहाँ पे? पोचमपल्ली विलेज है तेलंगाना के अंदर। नाउ ये सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि which of the following villages have been selected for the best tourism village by the United Nations World Tourism Organisations. तो हमको ध्यान रखना है कि उस विलेज का नाम है पोचमपल्ली विलेज। यहाँ पे पोचमपल्ली विलेज के अंदर इसको सिल्क सिटी भी बोला जाता है क्योंकि यहाँ पे इक्कत नाम की एक स्टाइल है वो वोवन क्या करी जाती है, इस तरह की होती है ये इक्कत और बहुत ही खूबसूरत दिखती है, बहुत ट्रेडिशनल होती है। तो पोचमपल्ली इक्कत को जीआई स्टेटस भी मिला हुआ है 2004 में। और ये Pochampally was also the place जहाँ पे आचार्य विनोबा भावे ने अपना भूदान मूवमेंट जो है वो स्टार्ट करा था। सो दो तीन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इसके रेलेवेंट में वो आपको ध्यान रखनी है। पोचमपल्ली है कहाँ पे? बेस्ट टूरिज्म विलेज का अवार्ड है, UNWTO ने दिया था। एंड यहाँ पे इक्कत स्टाइल है जिसको 2004 के अंदर जीआई स्टेटस मिल गया था, ठीक है। Okay, coming to another which is my Sandhai village. Sandhai village जो है ये um, जब अभी जो लॉस्ट सरस्वती है, मतलब आपको पता होगा कि सरस्वती विलुप्त हो गई, उस पर काफ़ी सारी रिसर्च ऑलरेडी चल रही है कि कहाँ है। कुछ बोलते हैं कि अंडरग्राउंड है, कुछ बोलते हैं कि वो बिल्कुल ही सूख गई है, ड्राई रिवर हो चुकी है। तो यहाँ पे एक आर्कियोलॉजिकल साइट मिली है हरियाणा के अंदर संधाई विलेज, जो कि यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट के पास है, जहाँ पे इस सरस्वती रिवर के मतलब they have found ties of the lost habitations. जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन के पास में हमको Harappa civil Indus sorry Indus river के पास में हमको हड़प्पा सिविलाइजेशन के सिग्नेचर्स मिलते हैं, उसी तरह सरस्वती रिवर के पास में भी कुछ हैबिटेशंस के, कुछ सिविलाइजेशंस के सिग्नेचर्स मिले हैं। तो सरस्वती रिवर एक मिथिकल रिवर मानी जाती है क्योंकि एक्चुअल में ये दिखती नहीं है, इसलिए तो it is being it is it is believed कि हिंदू स्क्रप्चर्स में इसका नाम आता है, जैसे गंगा, ब्रह्मपुत्र, सरस्वती, गंगा, यमुना, सरस्वती, ये नाम आपने सुने होंगे। तो 5000 साल पहले it was existed but then ये डिसअपियर हो गई। अब इसका डिसअपियर होने का रीज़न हो सकता है कि किसी जियोग्राफिकल मूवमेंट की वजह से या फिर अर्थक्वेक की वजह से, या तो ये अंडरग्राउंड चली गई या फिर जो इसका सोर्स ऑफ वाटर था वो शायद इसका डिटैच हो गया था। तो ये था। अब एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है ऑपरेशन संकल्प का। ऑपरेशन संकल्प क्या था? इंडियन नेवी का एक शिप था त्रिकंद, जो रिसेंटली डिप्लॉय करा गया था Persian Gulf and Gulf of Oman Oman में as a part of the operation Sankalp. Operation Sankalp था क्या कि हमारा इंडियन नेवी का एक एफर्ट था कि जो भी movement, safe and secure movement of trade ensure करा जा सके, मरीटाइम कम्युनिटी के अंदर एक कॉन्फिडेंस इंस्टिल करा जा सके और मरीटाइम सिक्योरिटी, जो रीजनल मरीटाइम सिक्योरिटी इसमें कंट्रीब्यूट करा जा सके। अब ये एक्चुअली अगर मोटे तौर पे मैं आपको बोलूँ तो maritime security trade and commerce के लिए इसको ऑपरेशन संकल्प को लगाया गया था। आप इसको कतई कंफ्यूज नहीं करना कि कहीं से रिफ्यूजीज़ को लेके आ रहे हैं क्या, यहाँ पर जैसे यूक्रेन के अंदर सिचुएशन है उस तरह की सिचुएशन में हम इंडियंस को हमने अपलिफ्ट करा था, वैसा नहीं है, ठीक है।
अपलिफ्ट मतलब एयर लिफ्ट करा था, सॉरी सॉरी एयर लिफ्ट करा था। तो ये एयर लिफ्टिंग का ऑपरेशन नहीं है, इसके साथ कंफ्यूज नहीं करना है इसको। ये इंडियन नेवी का था ताकि हम मरीटाइम सिक्योरिटी के अंदर, मरीटाइम ट्रेड के अंदर हम थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन कर सकें। Then there is another news regarding to the Dead Sea and sink holes. अभी जैसे जैसे डेड सी ना रिसीड कर रहा है, तो जैसे वो रिसीड कर रहा है वहाँ पे आपको बड़े बड़े सिंक होल दिखाई दे रहे हैं, इस तरह का, इस तरह के बड़े डीप खड्डे दिखाई दे रहे हैं इस तरह के। तो this is also being said कि now this is a revenge of the nature. एक तो डीप सी, एक तो जो डेड सी है वो रिसीड कर रहा है, और सिंक होल क्या होता है, सिंक होल एक इस तरह का डिप्रेशन टाइप होता है, एक ओपन मोड और लेस सर्कुलर होता है फेनल शेप के अंदर इस तरीके से टूवर्ड्स द बॉटम। ये वेरी कर सकता है साइज में, it can be from few metres to few hectares also, it can be from point five metre to thirty metres और more it can it can be. So this is how the sink holes looks from the top. और इस तरीके से ये दिखता है कि इस तरीके से पानी रिसीड कर गया यहाँ से और बॉटम में यहाँ पे रह गया है। नाउ डेड सी में आपको पता है कि इसका क्या है, salinity one of the highest salinities हैं। तो हाईएस्ट सैलिनिटी से जैसे जैसे ये पानी इवोपरेट होता रहेगा, यहाँ पे सलाइन हमको डिपोजिशन मिलता रहेगा। डेड सी है क्या? डेड सी या फिर जिसको हम सॉल्ट सी भी बोलते हैं, ये इसराइल और जॉर्डन के बीच में एक लैंडलॉक्ड सॉल्ट सी है। ये आप यहाँ पे ना डूबोगे नहीं, देखो जैसे this person is is not, he is not swimming but he is not also drowning also, क्योंकि इसका सैलिनिटी की वजह से डेंसिटी इतना हाई हो जाता है कि doesn't let you drown. But इसके लिए ज़रूरी है कि आप पूरा फ्लैट, मतलब यहाँ पे अगर आप आपने अगर कोहनी से या फिर आप सिर्फ बॉडी के एक पार्ट से इसमें अगर आप डिप हुए तो पॉसिबिलिटी है कि आप तैरोगे नहीं। ज़रूरी है कि आप पूरी बॉडी के साथ एकदम ऐसे जैसे होता है ना कि पीछे बंजी जंपिंग करते हैं तो हम पूरा एकदम फ्लैट गिर जाते हैं, तो वैसे फ्लैट गिरते हैं तो फिर यहाँ पे आप डूबते नहीं हो। तो ये वर्ल्ड की डीपेस्ट हाइपर सलाइन बॉडी के अंदर आती है। This is also one of the four saltiest bodies, saltiest bodies on the earth. Dead Sea में यहाँ पे जो सैलिनिटी है वो इतनी ज़्यादा एक्सट्रीम होती है कि यहाँ पे फ्लोरा एंड फोना बिल्कुल रह ही नहीं पाते हैं, फ्लोरिश नहीं कर पाते हैं बिल्कुल भी, ठीक है। तो ये है हमारा डेड सी। डेड सी है कहाँ पे, लोकेशन देखें, ये रहा हमारा डेड सी का लोकेशन है यहाँ पे, जो कि हमारा जॉर्डन और इसराइल के बीच में है। अब इसराइल के अंदर भी हमारा वेस्ट बैंक है, हमको पता है वेस्ट बैंक इन इसराइल है, तो this is how it is going. So ये जॉर्डन रिवर है यहाँ पे। इसका थोड़ा सा अगर आप दो तीन चीज़ें और भी देखो, जैसे क्वेश्चन एक बार UPSC में ऑलरेडी आया हुआ है कि गोलन हाइट्स कहाँ पे है, तो यहाँ पे गोलन हाइट्स है which is a very strategic location. इसके बारे में हमने जो प्रीवियसली हमने mapping के वीडियोस करे हैं ना, उसमें हमने बहुत अच्छे तरीके से इन मैप्स के बारे में बात करा है, तो प्लीज़ एक बार इसको देख लेना, क्योंकि mapping में करंट में जो आ रहा है, जैसे हम आने वाले लेक्चर के अंदर रशिया और यूक्रेन की वजह से जो हमारा यूरोपियन पार्ट है, ईस्टर्न यूरोपियन एरिया है, it it is very much in the news, तो उसको हम बहुत इन डेप्थ करेंगे, उसके हम रिलेटिव लोकेशंस भी करेंगे। बट अभी यहाँ पे भी आपको ध्यान होना चाहिए, तो आप एक बार ये पुराना वाला बाकी मैप चेंज होता नहीं है तो आप यहाँ पे देख सकते हो। सी ऑफ गैलीली के बारे में भी हमने इन डेप्थ बात करी है, इसके दो तीन सिनोनिम्स भी हैं, उसके बारे में भी हमने बात करी है, ठीक है।
With this हमारा नवंबर महीने का जो लोकेशन से न्यूज़ था वो खत्म होता है। Now I have two three questions for you, please try to attempt this questions and mention your answers in the comment section also. पहला है arrange following national park from north to south. North direction से साउथ डायरेक्शन में आपको इनको अरेंज करना है। नेशनल पार्क्स हैं सरिस्का, ताडोबा, नामदपा एंड पेंच। चीटिंग नहीं करना है। You need to tell me कि सबसे पहला नॉर्थ में कौन सा है और साउथ मोस्ट कौन सा है। You need to select the answer from this. Question number 1. Question number 2 is Rezangla Pass is situated where? Rezangla Pass कहाँ situated है? अरुणाचल, नागालैंड, सिक्किम या फिर none of them कहाँ पे है? Now this is a question specially. And another question is which of the following is not a tributary of the Brahmaputra river? Jiadhal, Kopili, Sankosh या फिर जीरी, इनमें से कौन सी ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी नहीं है? These three questions you need to attempt. Do write your, um, answers into the comment sections. If you have any suggestions or if you want to specially focus us to on some special part of the world कि इस मैप को ज़्यादा अच्छे से कराओ या फिर ये sections आपको समझ नहीं आ रहा है, आप ये रिलेट नहीं कर पा रहे हो, we can do that also. आप कमेंट सेक्शन में उसको लिख सकते हो। And with this I'll take your leave. I'll see you guys in the next video. अपना ध्यान रखिए। बाय, जय हिंद।